बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Review exercise 7. Question number 5. A shopkeeper bought a pair of shoes for rupees 720 and sold it for rupees 810. Find his profit percent. Question number 5 में कहा हुआ है कि एक दुकानदार ने एक पेयर ऑफ शूज़ ख़रीदा है 720 का और उसको बेचा है 810 में। अब हमने यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज फाइंड आउट करनी है। अब हम सोल्व करते हैं question number 5। Question number 5 solution. यहाँ पे राइट करेंगे cost price of shoes is equal rupees 720, sale price of shoes is equal rupees 810। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे प्रॉफिट का formula. Profit is equal sale price minus cost price. ये कॉस्ट प्राइस है और ये सेल प्राइस है। सेल प्राइस हम राइट करेंगे 810 माइनस करेंगे कॉस्ट प्राइस 720। 810 में से माइनस करेंगे 720, 90 रुपीज़ प्रॉफिट यहाँ पे हमने फाइंड आउट की। अब हम यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज फाइंड आउट करेंगे। प्रॉफिट परसेंटेज का फार्मूला है profit divide by cost price multiply 100। Profit है 90 रुपीज़, कॉस्ट प्राइस है 720, मल्टीप्लाई 100, ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऑफ करेंगे। रिमेनिंग वैल्यू 90 को 10 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे 900 डिवाइड बाय 72। 900 को डिवाइड करेंगे 72 पे, 900 को डिवाइड करेंगे 72 पे, 72 वन द 72, 90 में से 72 माइनस करेंगे, रिमेनिंग 18। यहाँ पे हम राइट करेंगे ये 0, 72 टू द 144। अब हम यहाँ पे 180 में से माइनस करेंगे 144, remaining value is 36। Point write करेंगे, पॉइंट की वजह से यहाँ पे 0 राइट करेंगे। 72 फाइव द 360, 360 में से माइनस करेंगे 360, रिमेनिंग वैल्यू इज 0। 900 को डिवाइड करेंगे 72 पे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी 12.5। Profit percentage is equal 12.5 percentage, it is answer. Question number 6, Komal bought a sewing machine for rupees 5800 but due to some defects in the machine she sold it for rupees 5500. Find her loss percent. Question number 6 में कहा हुआ है कि कोमल ने एक सेविंग मशीन, एक सिलाई मशीन खरीदी थी 5800 में, लेकिन किसी खराबी की वजह से उसने मशीन को बेच दिया 5500 में। अब हमने यहाँ पे लॉस परसेंटेज फाइंड आउट करना है। अब हम सोल्व करते हैं question number 6। Question number 6 solution. यहाँ पे हम राइट करेंगे cost price of machine is equal rupees 5800, sale price of machine is equal rupees 5500। अब हम यहाँ पे लॉस फाइंड आउट करेंगे। लॉस का फार्मूला राइट करेंगे, loss is equal cost price minus sale price. यहाँ पे ये कॉस्ट प्राइस है और ये सेल प्राइस है। यहाँ पे हम राइट करेंगे कॉस्ट प्राइस है 5800, minus sale price 5500। 5800 में से माइनस करेंगे 5500, रिमेनिंग रुपीज़ इज़ 300। अब हम यहाँ पे लॉस परसेंटेज फाइंड आउट करेंगे। लॉस परसेंटेज का फार्मूला है loss divide by cost price multiply 100। यहाँ पे ये हमने लॉस फाइंड आउट कर लिया। यहाँ पे हम राइट करेंगे लॉस 300, कॉस्ट प्राइस है 5800 मल्टीप्लाई 100, ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऑफ करेंगे, रिमेनिंग वैल्यू 300 डिवाइड बाय 58। 300 को डिवाइड करेंगे 58 पे, 300 को डिवाइड करेंगे 58 पे, 58 फाइव द 290, 300 में से माइनस करेंगे 290, रिमेनिंग वैल्यू इज 10। अब यहाँ पे राइट करेंगे पॉइंट, पॉइंट की वजह से यहाँ पे राइट करेंगे 0। 58 वन द 58, 100 में से 58 माइनस करेंगे 42। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे 0 पॉइंट की वजह से, 58 सेवन द 406, 420 में से माइनस करेंगे 406, रिमेनिंग वैल्यू 14। 300 को 58 पे डिवाइड करके हमारे पास यहाँ पे आंसर आया है 5.17। 5.17 percentage is loss percentage, it is answer. Question number 7, a dealer bought 18 toy chairs at rupees 65 per chair. He sold 12 of them at rupees 75 each and the remaining chairs at rupees 60 each. Find his profit or loss percentage. Question number 7 में कहा हुआ है कि एक डीलर ने 18 चेयर्स खरीदी हैं, एक चेयर 65 रुपीज़ की, उसने बेची हैं 12 चेयर 75 रुपीज़ की एक, और बाकी उसने बेची हैं 60 रुपीज़ की एक। अब हमने यहाँ पे उसका नफ़ा या नुकसान परसेंटेज फाइंड आउट करना है। अब हम सोल्व करते हैं question number 7। Question number 7 solution. यहाँ पे सबसे पहले हम राइट करेंगे total number of chairs is equal 18। 18 total तादाद है चेयर्स की। Cost price of toy chair is equal rupees 65। Cost price of 18 toy chairs. अब हमने 18 चेयर्स की कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करनी है। रुपीज़ 65 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे 18 को, तो हमारे पास यहाँ पे 18 टॉय चेयर्स की प्राइस आ जाएगी रुपीज़ 1170 18 टॉय चेयर्स की कॉस्ट प्राइस है। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे sale price of one chair is equal, एक चेयर की सेल प्राइस स्टेटमेंट में गिवन है rupees 75। Sale price of 12 chairs, 12 chairs उसने जो 75 रुपीज़ की एक बेची थी उसकी सेल प्राइस अब हमने फाइंड आउट करनी है। रुपीज़ 75 को मल्टीप्लाई करेंगे 12 चेयर्स के साथ, तो यहाँ पे रुपीज़ आ जाएंगे 900। 900 रुपीज़ सेल प्राइस है 12 चेयर्स की। रिमेनिंग चेयर्स, अब हमने यहाँ पे रिमेनिंग चेयर्स कैलकुलेट करनी है।
एटीन में से ट्वेल्व चेयर जो उसने सेल कर दी, बाकी उसके पास चेयर्स बचती हैं सिक्स। अब हमने सिक्स चेयर्स की सेल प्राइस फाइंड आउट करनी है। Sale price of remaining chairs is equal rupees sixty और रिमेनिंग चेयर्स अभी हमने कैलकुलेट की सिक्स हैं। Sale price of six remaining chairs rupees sixty multiply six, हम रुपीज़ सिक्सटी के साथ सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे। Sale price of six remaining chairs is equal rupees three hundred sixty. Sale price of eighteen chairs is equal rupees nine hundred. पहले हमने ट्वेल्व चेयर्स की सेल प्राइस फाइंड आउट की नाइन हंड्रेड, इसमें हम ऐड करेंगे sale price of six chairs की थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ये अभी हमने फाइंड आउट की। नाइन हंड्रेड में थ्री हंड्रेड सिक्सटी ऐड करेंगे। Sale price of eighteen chairs is equal rupees one thousand two hundred sixty. So sale price is greater than the cost price, so he gain profit. Calculation के बाद यहाँ पे हमें पता चला कि उसे प्रॉफिट हुआ है। अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे profit. Profit is equal sale price minus cost price. Sale price अभी हमने कैलकुलेट की वन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी, इसको हम माइनस करेंगे कॉस्ट प्राइस जो हम पहले फाइंड आउट कर चुके हैं वन थाउजेंड वन हंड्रेड सेवेंटी करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी रुपीज़ नाइन्टी, नाइन्टी रुपीज़ का उसे प्रॉफिट हुआ। अब हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे profit percentage. Profit percentage is equal profit divide by cost price multiply hundred. Profit अभी हमने कैलकुलेट किया ninety divided by cost price one thousand one hundred seventy multiply hundred. Zero को ज़ीरो के साथ ऑफ करेंगे। रिमेनिंग वैल्यू नाइन्टी को टेन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी नाइन हंड्रेड। इसको डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड सेवनटीन पे। नाइन हंड्रेड को डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड सेवनटीन पे। One hundred seventeen seven the eight hundred nineteen, यहाँ पे ये वैल्यू माइनस करेंगे, remaining value eighty one. Point write करेंगे, पॉइंट की वजह से यहाँ पे राइट करेंगे zero. One hundred seventeen six the seven hundred two, value को यहाँ पे माइनस करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी वन हंड्रेड एट। पॉइंट की वजह से यहाँ पे राइट करेंगे zero. One hundred seventeen nine the one thousand fifty three, remaining value is twenty seven. Nine hundred को वन हंड्रेड सेवनटीन पे डिवाइड करके यहाँ पे हमारे पास आंसर आया है सेवन पॉइंट सिक्स नाइन। नाइन हंड्रेड को डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड सेवनटीन पे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी seven point six nine percentage. अब हम यहाँ पे राउंड ऑफ करेंगे seven point seven percentage, it is answer. Question number eight, Fatima bought a doll for rupees four hundred forty after getting a discount of twenty percent. Find the mark price of the doll. Question number eight में कहा हुआ है कि फातिमा ने एक गुड़िया खरीदी है फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ की ट्वेंटी परसेंट के डिस्काउंट पर। अब हमने यहाँ पे डॉल की मार्क प्राइस फाइंड आउट करनी है। अब हम सोल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
Question number 8 solution. यहाँ पे सबसे पहले हम राइट करेंगे price of a doll is equal rupees 440, discount is equal 20%, mark price हमने फाइंड आउट करनी है। लेट अब हम यहाँ पे फ़र्ज़ करते हैं the mark price is rupees 100, then अब हम यहाँ पे सेल प्राइस का फार्मूला राइट करेंगे। Sale price is equal cost price minus discount. Cost price हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वो 100 है, माइनस करेंगे डिस्काउंट 20, तो यहाँ पे वैल्यू आएगी 80। सेल प्राइस 80 रुपीज़। यहाँ पे राइट करेंगे mark price and sale price. 100 mark price जो अभी हमने फ़र्ज़ की उस पर सेल प्राइस अभी हमने कैलकुलेट की है 80। मार्क प्राइस अब हमने फाइंड आउट करनी है 440 रुपीज़ पे। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे एक्स, डिवाइड करेंगे 100 पे, यहाँ पे राइट करेंगे 440 और इसको डिवाइड करेंगे 80 पे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे 80 के साथ, 440 को मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ। यहाँ पे राइट करेंगे x is equal 440 multiply 100 और डिवाइड करेंगे 80 के साथ। 0 को 0 के साथ ऑफ करेंगे, टू फाइव द टेन, टू फोर द एट, फोर वन द फोर, फोर वन द फोर, फोर वन द फोर, यहाँ पे राइट करेंगे 0। 110 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 के साथ, x is equal 550, it is answer. Question number 9, a mobile is sold for rupees 2160 after giving a discount. If mark price is rupees 2700, find the discount percentage. Question number 9 में कहा हुआ है कि एक मोबाइल बेचा है 2160, डिस्काउंट देने के बाद अगर मार्क प्राइस है 2700, तो हमने यहाँ पे फाइंड आउट करनी है डिस्काउंट परसेंटेज। अब हम सोल्व करते हैं question number 9। Question number 9 solution. यहाँ पे सबसे पहले हम राइट करेंगे sale price is equal, sale price of mobile is equal rupees 2160, mark price is equal rupees 2700, discount is equal mark price minus sale price. अब यहाँ पे हमारे पास ये सेल प्राइस है, ये मार्क प्राइस है। 2700 में से माइनस करेंगे 2160, discount rupees 540। By using unitary method. अब हम यूनिटरी मेथड के थ्रू क्वेश्चन सोल्व करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे discount of rupees 2700 is equal rupees 540, ये भी हमने फाइंड आउट किया उसके डिस्काउंट इन रुपीज़ पे। Percentage discount of rupees one equal 540, ये अभी हमने प्राइस फाइंड आउट की, इसको डिवाइड हम करेंगे 2700 पे, मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ, 0 को 0 के साथ ऑफ करेंगे, remaining value is 540 divide by 27, 27 one the 27, 27 to the 54, 0 right करेंगे, 20 परसेंटेज Discount percentage, यहाँ पे हमने डिस्काउंट परसेंटेज फाइंड आउट कर लिया है twenty percentage. Hence discount will be twenty percentage. It is answer.